हाई फ्रेंट्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल जर्नी ओफ हार्ड वर्क तो शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो सुप्रभाद बच्चों कैसे हैं आप सब अच्छे हैं अच्छा अज दिना कौन सी है शबबाश 16 अप्रेल 2023 अच्छा क्या आप एक गती विधी करना बसंद करेंगे गती विधी के लिए आप सब बड़े ही उच्छुक हैं तो आज हम करेंगे एक मज़ेदार गती विधी जिसमें आपको अपने पसंदीदा खेल बताने हैं क्या बताने हैं पसंदीदा खेल लेकिन वो कैसे बताने हैं बोल कर नहीं बलकि एक्ट करके कैसे बताने हैं एक्ट करके तो चलिए शुरुआत करते हैं गीता से चलो गीता बताओ बेटा आपका पसंदीदा खेल कौन सा है आपके सभी साथ ही पहचानेंगे कि आपका पसंदीदा खेल कौन सा है बताईए एक्ट करके पहचाने पहचाने कौन सा खेल है हाँ, शाबाश, बिल्कुल सही पहचाना गिल्ली डंडा, बहुत ही बढ़िया आप बताएगी मीना, बताओ बेटा, आपका पसंदीदा खेल कुन सा है पहचानिये, पहचानिये कंचे, अरे वाह, आप बताएगा रोहन बताईए आपका पसंदिदा खेल कौन सा है फुटबोल अरे वाह आप बताएगा मोहन बताओ बेटा आपका पसंदिदा खेल कौन सा है अरे वाह क्रिकेट ये तो ज्यादा तर को पसंद होगा हाथ खड़े कीजिए किसको किसको क्रिकेट खेलना बहुत पसंद है ज्याद अतर को क्रिकेट खेलना पसंद है तो क्रिकेट खेलने के लिए हमें किस-किस चीज की जरूरत पढ़ती है शाबाश इसकी जरूरत पढ़ती है हमें गेंद की वेरी गुड और किसके जरूरत होती है हाँ, बल्ले की तो ये क्या बन गया बल्ला बन गया अरे वाफ बल्ला तो बड़ा खुश है गेंद के साथ खेल कर आप भी खुश होते हैं न क्रिकेट खेल के हाँ, तो आज हम एक ऐसी ही मज़ेदार कहानी का आनन लेंगे जो की है क्रिकेट के बारे में और इसका नाम है गेंद बल्ला क्या नाम है? गेंद बल्ला तो चलिए जानते हैं इस कहानी के बारे में तो एक बार एक बोल होती है और एक बल्ला होता है अब गेंड आई बल्ले के पास और बोली अरे बल्ले भाई Clay आप यूँ रोज रोज मुझे क्यों मारते हो भला अब बल्ला बोला कि अरे गेंड बहन अगर मैं मारूंगा नहीं अगर मैं मारूंगा नहीं तो खेल कैसे होगा भला अब गेंड जैसे ही धीरे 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 बल्ले के पास पूँची तो क्या हुआ? सोचो सोचो क्या हुआ होगा? हाँ शबाश बल्ले ने आम देखाना ताव और गेंड को जोर से मारा और गेंड इतनी दूर जाकर गिरी कि जाड़ियों में डर के मारे छिप गई अब बल्ला परेशान धून रहा है गेंड को किधर हो गेंड वहन? किधर हो? पर गेंड का तो कुछ अता पता ही नहीं है अब तो अंहेरा हो गया था बिचारा बल्ला भी बड़ा परेशान हो गया था और निराश हो कर बस अपने घर की तरफ ही लोट रहा था की? एक आवाज आई अरे? यह आवाज किसकी थी? गेंड की थी? गेंड चिला कर बोली अरे बल्ले भाई, मैं तो यहाँ हूँ कहाँ? जाडियों में आओ और मुझे ले लो अब बल्ला बड़ा खुश हो गया अरे वाज गेंड मिल गई अब तो मैं इससे खूब खेलूंगा और वो गया जाडियों के पास उसने जट से अपना हाथ बढ़ाया और खीच लिया गेंड को आप गेंड बोली कि बल्ले भाई आप मुझे कभी मत मारना नहीं तो मैं कभी नहीं मिलूंगी और फिर गेंड और बल्ले में दोस्ती हो गई कैसी लगी कहानी? अच्छा बहुत नजाया ओके तो इस कहानी में एक गेंड थी और एक बल्ला था जिसमें कौन किसे मारता है? हाँ, बल्ला गेंड को खूब मारता है अब ऐसे और कौन से खेल है? जिसमें एक चीज दूसरे को मारती है सब एक एक खेल का नाम बताएंगे चलो बताओ गिल्ली डंडा और बताएए शबाश टैनेस हाँ, बैड मिंटन और बताएए चल लिए अब ऐसे तो बहुत सारे खेल हैं जिसमें एक चीज से दूसरी को मारा जाता है है ना? तो आपका ग्रह कार यह है अखबार से गेंद और बल्ला बना कर लाएं ठीक है बच्चा हूँ? I hope friends आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई है so do like, share and subscribe थैंक यू